Hey guys, welcome back to Adhyatmn Edutech YouTube channel. I am Bhanu Yogi और आज हम बात करेंगे एपिसोड नंबर टू की। जी हाँ, personality development का एपिसोड नंबर हो चुका है और आपने देखा भी होगा उसमें हमने फाइव पॉइंट्स के बारे में डिस्कस किया। ऐसे ही आज हम एपिसोड टू में और फाइव पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे ताकि और कैसे हम personality को बेहतर कर पाए, अच्छा कर पाए और एक अच्छी personality बता था ना लास्ट एपिसोड में कि एक अच्छी personality एक अच्छी लाइफ की नींव रखती है, अच्छे तरीके से सोसाइटी में डेवलप होती है। तो वही टॉपिक के ऊपर हम कंटिन्यू करेंगे। तो episode number two of how to develop a good personality, right? Because a good personality build a good life. So here we go. अगला पॉइंट जो था हमारा, पांच पॉइंट हमने देख लिए थे। सिक्स नंबर का जो पॉइंट है हमारा वो क्या है? Be a good listener. Be a good what? Listener. यानी यार आ, देखो हम ह्यूमन क्या है कि एक्चुअली ये होना चाहिए, बट बहुत सारे लोग सुनते ही नहीं है। सुनना आना चाहिए, बोलना तो हर कोई जानता है, कुछ ना कुछ बोलना, कैसे ना कैसे बोलना तो हर किसी को आता है। But the fact is that in civilian listening is the fine art, कि हम सिविलियंस में सुनने की जो कला होती है ना वो सबसे अच्छी कला मानी गई है। तो जितना आप सुनोगे उतने ही अच्छे से आप रिएक्ट कर जाओगे, ठीक है। तो एक बेहतर personality वो होती है जो सुनना भी पसंद करे। क्या पसंद करे? सुनना। हमेशा बोलते रहना is not a good thing, right? कभी-कभी सुन भी लेना चाहिए कि सामने वाला बोल क्या रहा है, किस तरीके से बोल रहा है, उसकी बात की क्या इंपॉर्टेंस है, और फिर आप रिएक्ट करें। ऐसा नहीं है कि वो बोले जा रहा है और आप क्या कर रहे हो, फटाफट से रिएक्ट कर रहे हो, which is not good, which is not good at all, right? So you have to think that what's right and what's wrong. So ये सारी चीजें जब आप सोचोगे तो आपको थोड़ा सा देखना भी पड़ेगा, सुनना भी पड़ेगा। पेरेंट्स कुछ कहते हैं तो हम सुनते नहीं है। <clears throat> ऐसे ही जब आप प्रोफेशनल उसमें आ जाओगे तो वहां पे आपको सुनना भी पड़ेगा, ठीक है, और फिर रिएक्ट भी करना पड़ेगा, कौन सी चीज अच्छी है, कौन सी चीज खराब है, इन सारे चीजों का एक वो बनेगा and then you have to speak about, right? So ये चीज यहां पर आपको सबसे पहले करनी पड़ेगी। You have to be a good listener. एक अच्छी personality वही है जो ठीक से सुने और उसके बाद रिएक्ट करे। ऐसा नहीं है कि सुनते टाइम ही रिएक्ट किया जा रहा है, तो that is not a good way to react anybody toward anything, right? So we have to be a good listener, right? Now move to the next. Read more often and develop new ideas. जितना आप पढ़ोगे, जितने भी अच्छी अच्छी पर्सनालिटीज है ना, आप उठा के देख लो यार, जितनी भी अच्छी अच्छी पर्सनालिटीज है, सारी अच्छी पर्सनालिटीज जो है वो पढ़ती हैं, जैसे कि बुक पढ़ते हैं वो लोग, आर्टिकल्स, ब्लॉग्स, ये सारी चीजें वो पढ़ते रहते हैं, ठीक है। क्यों पढ़ते हैं वो? क्योंकि नॉलेज जो है वो डेवलप होती रहे, नॉलेज कभी रुकनी नहीं चाहिए। देखो यार, ऐसा नहीं है कि एज फैक्टर कुछ होता हो, लाइक हम ह्यूमंस का ये होता है ना, हमेशा हम यही सोचते हैं कि जैसे जैसे बड़े होंगे, जैसे जैसे एज आगे बढ़ती जाएगी तो हम धीरे धीरे डेवलप कर ही लेंगे। और मेरा पर्सनली ये मानना है कि जितनी भी अच्छी पर्सनालिटीज है वो कभी भी इस फैक्ट में नहीं रहे कि अगर हमें तीस साल के हो जाएंगे तब जाके हमें वो मैच्योरिटी आएगी, वो नॉलेज आएगा या वो एक्सपीरियंस आ जाएगा, ठीक है। एक्सपीरियंस धीरे धीरे आ रहा है, नॉलेज आप अपनी ऑब्जर्वेशन से लो। ऐसा थोड़ी है थर्टी टू थर्टी फाइव की एज में आपको वो मैच्योरिटी या वो नॉलेज मिले, नहीं, आपको पहले भी मिल सकती है, आप फिफ्टीन टू ट्वेंटी में भी मिल सकती है, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव में भी मिल सकती है, ऐसा कुछ नहीं है। बस आप कैसे ऑब्जर्व कर रहे हो, आप किस तरीके से अपनी personality को दिखा रहे हो, that is a big deal, right. तो सबसे बेस्ट थिंग क्या है कि नए नए इंटरेस्ट को डेवलप करो, ठीक है, और जितना पढ़ोगे उतनी नॉलेज, बुक्स को पढ़ो, पर्सनालिटीज को पढ़ो, अपने आइडियल्स की स्टडी करो। तो ये सारी चीजें जब आप करते हो ना तो आपकी personality और अच्छे से निकल के आती है, ठीक है। हमने पहले भी आपको बताया था कि जितना नॉलेजेबल आप होगे उतना ही Confident आप होगे, और जितनी नॉलेज कम होगी उतना ही कम कॉन्फिडेंस आप में होगा। सो कॉन्फिडेंस कब बढ़ेगा? जब नॉलेज बढ़ेगी। तो नॉलेज बढ़ने के लिए नए नए आइडियाज, नए नए इंटरेस्ट, नई नई हैबिट्स और चीजों को पढ़ना चालू करना पड़ेगा, तभी जाकर के ये एक personality जो है वो काफी अच्छे से रिएक्ट कर पाएगी, राइट। बढ़ते आगे, मीट न्यू पीपल। जी हाँ, ये दुनिया है ना जो बहुत बड़ी है यार, दुनिया क्या है बहुत बड़ी है, दुनिया कोई एक जगह लिमिटेड नहीं है कि यहाँ पे हो गया हो गया बस, नहीं, दुनिया बहुत बड़ी है और पॉपुलेशन जो है बहुत, दुनिया भर की पॉपुलेशन जो है बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो ऐसे में आप हर दिन किसी ना किसी आदमी से मिलोगे, हर दिन नहीं तो किसी महीने, महीने नहीं तो किसी साल में आप किसी एक आदमी से तो मिलोगे ही सही। तो ऐसा करो कि नए नए लोगों से मिलना स्टार्ट करो, उनके थॉट प्रोसेस को जानो, उनका थॉट प्रोसेस क्या है लाइफ को लेकर के, चीजों को लेकर के, ठीक है। कभी-कभी हम खुद में ही उलझ जाते हैं, कभी-कभी हम क्या करते हैं, खुद में ही उलझ जाते हैं। जब हम खुद में उलझ जाते हैं ना, तो अगर अपने आप को सुलझाना है, इजी वे में लेके जाना है, तो दूसरे लोगों के पास जाओ, नए नए लोगों से मिलो, उनके एक्सपीरियंस को शेयर करो, उनका प्रोस्पेक्टिव चेक करो, उनका थॉट प्रोसेस चेक करो कि वो क्या सोचते हैं दुनिया के बारे में, चीजों के बारे में, ठीक है, और उनको फिर एग्जीक्यूट करो अपने लिए, राइट। तो ये एक स्मार्ट तरीका हो जाता है, ठीक है। जितने भी नए लोगों से मिलोगे ना तो उतने ही आप अच्छे होते जाओगे, ठीक है। ऐसा मत सोचना कि नए लोगों से मिलना एक गलत चीज है and we can not interact with each other, नहीं, आपको मिलना चाहिए, कॉन्फिडेंस होना चाहिए हर चीज को लेकर के। क्या होना चाहिए? कॉन्फिडेंस। एक अच्छी personality वही है जो सभी लोगों से कम्युनिकेट कर सके, सभी लोगों को अपने एनवायरनमेंट में सेटिस्फिकेशन दे सके, राइट, कि अच्छा उन्हें फील करा सके। तो नए लोगों से आप दुनिया भर में मिल रहे हो ना, तो आप कुछ ना कुछ उनसे सीखोगे, एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। अब ऐसा तो नहीं है कि आपके पास एक लाइफ होती है पूरी लिमिटेड है, ठीक है, तो आप हर जगह का एक्सपीरियंस कर लोगे, नहीं ना, आप बाकी लोगों से मिलोगे, उनके सुख दुख को जानोगे और खुद अपने लिए यूज करोगे, तो that is what.
ये personality होगी, थोड़ा स्मार्ट तरीका हो गया चीजों को देखने का, लाइफ को देखने का, लाइफ को जीने का, ठीक है। तो ये एक पॉइंट है जो हर एक personality को अडॉप्ट करना चाहिए कि मीट न्यू पीपल, नए नए लोगों से मिलते रहो अच्छे से, ठीक है। हैव एन ओपिनियन, और अपना एक ओपिनियन रखो यार। ओपिनियन रखने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है। वो अप्लाई होता है नहीं होता डजेंट मैटर। अगर कोई आपसे पूछता है, जैसे कि मान लीजिए अगर कोई मुझसे पूछता है कि मुझे ये करना चाहिए, मुझे ये करना चाहिए या मुझे ये करना चाहिए, अब देखो वो मेरा क्लोज फ्रेंड क्यों ना हो, मेरा रिलेटिव क्यों ना हो, या कोई स्ट्रेंजर क्यों ना हो, मैं उनको सेम ही एडवाइस देता हूँ, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मेरा क्लोज फ्रेंड है कि मेरी फ्रेंडशिप टूट जाएगी दैट्स वाई मैं इसको पॉजिटिव पॉजिटिव बोल दूं, नहीं, ऐसा ही एक personality ऐसी नहीं होती है। एक personality होती है जो रियलिटी को सामने रख के चलती है। ऐसा नहीं है कि कुछ भी बोले जा रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं होता। अगर आपको लग रहा है कि ये आपका ओपिनियन है, आप इस बात से एग्री नहीं करते, तो ये आना चाहिए। और हर एक personality को देखो यार, कहाँ पे हाँ बोलना है कहाँ पे ना बोलना है, ये आना चाहिए, ठीक है। आप हर बार तो हाँ नहीं बोल सकते ना किसी को भी, कोई भी काम आपको दे रहा है, हाँ सर ये हो जाएगा या हाँ ये हो जाएगा, नहीं ना, आपको ना बोलना भी आना चाहिए कि ये नहीं होगा, ये नहीं कर पाएंगे। तो ये दोनों तरीके से बैलेंस होना चाहिए। हर एक चीज के लिए आप नहीं जा सकते ना, हर एक चीज के लिए आप बने भी नहीं हो, आप जिन चीजों के लिए बने हो वो चीजें आपको करनी चाहिए, आपको हर एक चीज नहीं करनी चाहिए। एक personality वो नहीं होती जो सारी चीजें कर लेती है, है ना। ऐसा भी नहीं है personality का मतलब ये नहीं कि आप सारी चीजें कर जाओ। एक personality होती है जो सिलेक्टेड, जैसे होता है ना कि कहाँ पे क्या सिलेक्ट करना है मुझे, वो ध्यान होना चाहिए कि ये चीज मुझे सिलेक्ट करनी है, ये मेरे उसमें अंडर प्रोसेस में आ रही है, इसको मैं अच्छे से परफॉर्म करूंगा। ये चीज जो है वो मेरे, अ, फील्ड की नहीं है या मेरे उसकी नहीं है, फिर भी मैं हाँ बोल रहा हूँ तो डम personality हो गई ना वो। तो कहाँ पे हाँ करना है, कहाँ पे ना करना है, और ना करना आना चाहिए। जितना आप सीख जाओगे उतना आपके लिए बेटर होता है एक personality में, ठीक है। तो अपना ओपिनियन रखने में कोई बुराई नहीं है, सामने वाला क्या सोचेगा it doesn't matter for you at all, okay. Just you have to express your opinion that this is the completely right और this is the completely wrong, so you have to say like that. So ये एक सॉलिड और स्ट्रॉन्ग personality होती है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि आप किसी के साथ भी एग्री हो जाओ, हाँ इन्होंने बोल दिया, हाँ हाँ सब अच्छा है ये वो एंड ऑल दैट, या फिर इन्होंने गलत बोल दिया, अरे वो तो गलत है। तो ये डबल माइंडेड personality बिल्कुल अच्छी होती नहीं है। तो हमें एक ओपिनियन अगर है किसी चीज को लेकर के एग्री होना है या डिसएग्री होना है, तो I think we should say all that, right. तो ये चीज होनी चाहिए, राइट। अब बढ़ते हैं हमारे ला-, अ, अभी के टेंथ पॉइंट पे, ठीक है। Bring positively in your outlook. देखो मैंने अपीयरेंस, फिजिकल अपीयरेंस की भी बात की थी कि, अ, मोस्ट ऑफ द जो personality है वो मेंटली डेवलप होती है, लेकिन फिजिकली भी डेवलप होती है। अच्छे अच्छे ड्रेसेस कहाँ पे क्या पहनना है एंड, uh, आपका फिजिकल अपीयरेंस क्या है कि आप ज़्यादा दुबले पतले हो या ज़्यादा मोटे हो, ऐसा तो नहीं है ना, फिट हो कि नहीं हो, ठीक है। एक फिट personality होती है ना तो बहुत अच्छा होता है और लोगों को इंस्पायर भी करती है। तो यहाँ पे, uh, जो 10 नंबर का पॉइंट है वो क्या कह रहा है, देखो, bring positivity in your outlook. Mind में आपके पॉजिटिविटी है, अगर माइंड में आप काफी पॉजिटिव हो ना तो बाहर भी दिखता है, आपके फिजिकल अपीयरेंस भी दिखता है, ठीक है। वो कॉन्फिडेंस आपके चेहरे पे दिखता है कि आप हर एक चीज से डील कर रहे हो, काफी अच्छे से डील कर रहे हो। So you have to be in that कि जब आपको लगे कि हाँ ये सारी चीजें ऐसी होती है, ऐसे होती है, ठीक है, सो आपको वो करना ही चाहिए, वो आपको करना ही चाहिए, ठीक है ना। आपकी जो पॉजिटिविटी है वो बाहर भी दिखनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपकी बियर्ड, आपके, अ, लंबे लंबे हेयर्स एंड ऑल दैट, ये सारी चीजें हो रही है, ठीक है। ऐसा होगा ना तो फिर कंप्लीटली थोड़ा सा क्या हो जाएगा, मिसमैच हो जाएगा, वो personality फिर personality नहीं लगेगी, ठीक है ना। तो फिजिकल अपीयरेंस और मेंटल जो है दोनों का एक बैलेंस होना चाहिए। तो ये हमारा टेंथ पॉइंट हुआ, ठीक है। आज ये सेकंड एपिसोड हुआ how to develop a good personality का, ठीक है। एक और एपिसोड आएगा, ठीक है, how to develop a good personality का एपिसोड नंबर 3, वो जल्दी वो हम लेकर के आएंगे। लेकिन जो ये दो एपिसोड की बात हमने की, एपिसोड 1 और एपिसोड 2, इनमें हमने 10 पॉइंट्स को डिस्कस किया है और काफी अच्छे ये पॉइंट्स हैं। इनको आप एक बार एग्जीक्यूट तो करके देखो, आपकी personality धीरे-धीरे अच्छी तरीके से बेटर होती जाएगी और आप बहुत ही अच्छा करोगे, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं ये थॉट प्रोसेस आपका होना चाहिए, ये सोच आपकी होनी चाहिए। और अगर आप सही में अपनी personality को डेवलप करना चाहते हो तो you can do guys, you can do यार, ठीक है, कोई आपको नहीं रोकेगा। तो ऐसी चीजें आपको करनी चाहिए, आप कर सकते हो, इसमें कोई बुराई की बात नहीं है, क्योंकि हर एक आदमी अच्छी personality चाहता है, ठीक है। तो personality के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना। आई होप अच्छे से ये वीडियो जो है आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। करना क्या है कि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए adhyatmn edutech के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलती रहे। और वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब तो करना ही है, ठीक है, अपने फ्रेंड्स में, रिलेटिव्स में, सब में शेयर कीजिए, ठीक है। So thank you very much for watching this lovely video. मिलेंगे आपसे एपिसोड नंबर 3 में with the same energy, same motivation. तब तक के लिए tata, good bye and thank you once again.